इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं income tax return filing after the death. जी हाँ, तो अगर किसी पर्सन की यहाँ पे डेथ हो जाती है तो उसके बिहाफ पे एज ए representative assessee या एज ए legal heir आप कैसे उनके income tax return यहाँ पे फाइल कर सकते हैं। तो देखिए गाइस, पूरा वीडियो जो है स्टेप बाय स्टेप होगा, आपको क्यों फाइल करनी चाहिए, किन सिचुएशन के अंदर आपको फाइल करनी पड़ेगी, तो गाइस ये सारी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप लोग एक लीगल एक्सपर्ट की यहाँ पे जो है कंसल्टेंसी बुक कराना चाहते हैं या बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर अपनी आईटीआर भी फाइल कराना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी मैंने आप लोगों को सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले गाइस बात करते हैं कि after the death basically assessee की कौन यहाँ पे आईटीआर फाइल कर सकता है। तो देखिए, जो भी उसका legal heir या जो भी उसका representative assessee होगा उसको उसके बिहाफ के ऊपर इनकम टैक्स पोर्टल के ऊपर रजिस्टर होना पड़ेगा और उसकी जितनी भी इनकम है बिफोर दी डेथ वो उसको बेसिकली यहाँ पे फाइल करनी पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पे डेफिनेशन आती है कि legal heir यहाँ पे कौन हो सकता है। तो देखिए कई सारी कंडीशंस हो सकती है आफ्टर the death. Basically उनको एक सर्टिफिकेट चाहिए होगा, अगर मान लीजिए कोर्ट से मिल जाता है या किसी लोकल अथॉरिटी वगैरह से मिल जाता है, या मान लीजिए अगर उनको गवर्नमेंट की तरफ से फैमिली का पेंशन सर्टिफिकेट वगैरह मिला हुआ है, या जो जिनकी भी डेथ हुई है वो एक will deed वगैरह बना के गए जिसके अंदर उनका नाम वगैरह लिखा हुआ है, तो ऐसे आपको कोई ना कोई जो है यहाँ पे legal heir का प्रूफ वगैरह चाहिए होगा। सबसे पहले आपको इनकम टैक्स पोर्टल के ऊपर यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा जिनकी डेथ हुई है उनके अकाउंट से लॉगिन नहीं करना है आपको, जो भी उनका legal heir है, सन है, डॉटर है, जो भी है, तो उन्हीं का पैन कार्ड नंबर यहाँ पे यूज में होना चाहिए। अगर आपका अकाउंट नहीं बना हुआ, आप सिंपली अपना पैन नंबर डालो, पासवर्ड सेट करो, तो आपका इस टाइप का एक अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। अब गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑथोराइज पार्टनर के अंदर जाना है, यहाँ पे आपको मिलेगा register as a representative assessee, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं things you should know before the proceeding. तो यहाँ पे आपको डिजीज का ऑप्शन, डिकीज का ऑप्शन मिल जाता है जिसके अंदर legal heir का ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको मेनली जो है तीन डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे। एक आपको पैन कार्ड करना पड़ेगा जिनकी डेथ हो रखी है, एक आपको डेथ सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, और एक आपको legal heir का जो है एज ए प्रूफ यहाँ पे कोई भी सर्टिफिकेट लोकल अथॉरिटी का हो गया, कोर्ट का हो गया, या कोई फैमिली पेंशन सर्टिफिकेट वगैरह है, वो आपको सिंपली तरीके से अपलोड करना पड़ेगा। तो गाइस यहाँ पे आपको लेट्स गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे सिंपली आपको क्रिएट न्यू रिक्वेस्ट बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंपली सेकंड नंबर के ऊपर ही आपको डिजीज legal heir का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। इस यहाँ पे सबसे पहले डालना है पैन नंबर, जिनकी भी डेथ हो रखी है उनका पैन नंबर डालना है। यहाँ पे आपको डेट ऑफ द डेथ वगैरह डालनी है। यहाँ पे आपको रीजन डालना है रजिस्ट्रेशन का, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारे आपको यहाँ पे रीजन वगैरह मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप अदर्स का भी ऑप्शन यहाँ पे चूज कर सकते हैं और अपना रीजन वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं। साथ में गाइस यहाँ पे जो है डिटेल्स डालनी पड़ेगी जो भी उनका representative assessee वगैरह बनना चाहता है। तो यहाँ पे जितने भी मेंबर्स है बेसिकली उसकी डेथ के बाद में कितने सर्वाइविंग फैमिली मेंबर्स है एज ए legal heir, वो आपको यहाँ पे जो है डालने पड़ेंगे। प्लस यहाँ पे जो भी बैंक अकाउंट्स वगैरह है आप ही की प्रोफाइल में आपको एक अकाउंट जो है प्री वैलिडेट वगैरह कराना पड़ता है। तो यहाँ पे आप अपना बैंक अकाउंट वगैरह जो है डाल सकते हैं, मतलब जिनकी डेथ हुई है उनका बैंक अकाउंट की बात नहीं कर रहा, यहाँ पे जिसकी प्रोफाइल के अंदर आप ऑलरेडी लॉगिन हो उसी का बैंक अकाउंट यहाँ पे आपको इंसर्ट करना है।
उसके बाद में इस डॉक्यूमेंट में आप देख सकते हो आपको पैन कार्ड अपलोड करना है, डेथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है और जैसे मैंने बताया था आपको एक लीगल हायर का जो एक बेसिकली सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा और यहाँ पे ना आपको काफी सारे यहाँ पे ऑप्शन देखने को वगैरह को मिल जाते हैं। तो गाइस जैसे आप यहाँ पे रिक्वेस्ट वगैरह डालते हैं तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं विद इन द यहाँ पे जो है सेवन टू फिफ्टीन डेज के अंदर आपकी ये रिक्वेस्ट यहाँ पे अप्रूव हो जाती है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपकी रिक्वेस्ट को अप्रूव कर देता है। अब गाइस इससे क्या होगा, आप जो है बेसिकली जिनकी भी यहाँ पे डेथ हुई है उनके बिहाफ पे एज ए रिप्रेजेंटेटिव असेसी यहाँ पे जो है सेलेक्ट हो चुके हैं। तो गाइस अब आपको यहाँ पे फाइलिंग वगैरह कैसे करनी है, तो देखिए गाइस यहाँ पे जब भी आप अपने पोर्टल के अंदर लॉगिन करेंगे तो अब से यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आप साइड में देख सकते हैं लॉग इन एज, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, सेल्फ का दिखाई देगा और लीगल हायर का दिखाई देगा। तो गाइस इससे होगा क्या, जैसे आप लीगल हायर के ऊपर क्लिक करोगे तो प्रोफाइल जो है ना अपने आप ही यहाँ पे स्विच हो जाएगी जिस भी पर्सन की यहाँ पे डेथ हो रखी है। अब गाइस अच्छी बात क्या है, यहाँ पे जैसे यहाँ पे प्रोफाइल स्विच हो जाती है उसके बाद में जैसे आप नॉर्मल income tax return यहाँ पे फाइल करते हैं वैसे आपको ई फाइल सेक्शन के अंदर जाकर file income tax return button के ऊपर क्लिक करना है। अब मैं आपको मेजर चेंजेस बता देता हूँ कि मेजर जो चेंजेस होता है एज ए रिप्रेजेंटेटिव असेसी वो कहाँ पर होता है। तो गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हो, जब आप अपनी रिटर्न यहाँ पे फाइनलाइज तरीके से सबमिट करते हो, चाहे ITR 1 फॉर्म है, 2 है, 3 है या 4 कोई भी फॉर्म है, तो लास्ट में जब आपको रिटर्न सबमिट करनी होती है तो यहाँ पे आप देख सकते हो this return in my capacity as, तो यहाँ पे सेल्फ की जगह ऑटोमेटिकली रिप्रेजेंटेटिव असेसी यहाँ पे सेलेक्ट हो जाता है। और ये जो पैन कार्ड नंबर है, जो भी मतलब इनका लीगल हायर है उन्हीं का PAN card, personal PAN card number होता है। तो यहाँ पे अच्छी बात यही होती है कि आपको एक ही प्रोफाइल के अंदर लॉगिन करके जो है स्विच करने का ऑप्शन मिल जाता है और आप उनकी जो जिनकी भी डेथ हो रखी है उनकी पूरी इनकम जो है इस रिटर्न के अंदर यहाँ पे शो कर सकते हैं। साथ में गाइस जब आप रिटर्न को भी यहाँ पे वेरीफाई करवाने वाले होते हैं या रिटर्न का जब पीडीएफ का प्रिंट वगैरह भी निकालते हैं तो उस केस में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं वेरिफिकेशन के अंदर बेसिकली जो है उस पर्सन का नाम आता है जो भी एज ए लीगल हायर यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव हो रखा है, उस पर्सन का नाम यहाँ पे नहीं आएगा जिनके हम लोग रिटर्न वगैरह फाइल कर रहे हैं। गाइस ये था पूरा तरीका यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप कैसे आप यहाँ पे जो है एज ए लीगल हायर जो है किसी भी, भी की प्रोफाइल को स्विच करके यहाँ पे आप उनके बिहाफ पे जो है रिटर्न फाइल कर सकते हैं। यहाँ पे कई लोग कंफ्यूज होते हैं क्या उनकी रिटर्न फाइल करनी जरूरी है, तो देखिए जब तक आ, उनकी डेथ नहीं हुई थी तो तब तक की उनकी जितनी भी इनकम है डेफिनेटली आपको income tax return के अंदर यहाँ पे डिक्लेयर करनी पड़ेगी। और अच्छी बात यह भी है अगर उनका ज़्यादा टीडीएस वगैरह अमाउंट वगैरह कटा हुआ है तो उसको आप एज ए रिफंड भी यहाँ पे क्लेम बैक वगैरह कर सकते हो। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और MyOnlineCA से अगर आपको कंसल्टेंसी बुक करानी है तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। Thank you guys, thank you very much.